बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं Nazreen Saqib एडवोकेट और आप देख रहे हैं Lawgical Talk. आज जिस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं वो है कानून किराएदारी। लेकिन टॉपिक शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें। कानून किराएदारी का मकसद और इतलाक। यह कानून मुल्क में बढ़ते हुए किरायों को रोकने और मालिक और किराएदार के दरमियान बेहतर ताल्लुकात कायम करने के लिए नाफिज किया गया है। इसका इतलाक सवाए इस्लामाबाद और वफाक के ज़ेर इंतज़ाम कबायली इलाकों के तमाम शहरी जायदाद पर होता है। वजूहात बेदखली। East Punjab urban rent restriction act 1949 के section 13, Sindh rented premises ordinance 1979 के सेक्शन 15 और Cantonment Rent Restriction act 1963 के सेक्शन 17 के तहत मालिक अपना मकान या दुकान दर्ज ज़ैल वजूहात की बिना पर अदालत रेंट कंट्रोलर के ज़रिए खाली करवा सकता है। नंबर वन, किराएदार ने मुकर्ररा तारीख के पंद्रह दिन तक किराया अदा न किया हो या तारीख के अदम तअय्युन की सूरत में साठ दिन तक किराया अदा न किया हो, या किरायादार ने मालिक की तहरीरी रजामंदी के बगैर अपने ज़ेर इस्तेमाल जायदाद को मुकम्मल तौर पर या उसके किसी हिस्से को किसी दीगर शख्स को किराए पर दे दिया हो। नंबर थ्री, जिस मकसद के लिए जायदाद किराए पर ली हो उसके अलावा किसी और मकसद के लिए उसे इस्तेमाल कर रहा हो। ज़ेर किराया जायदाद को इस तरह इस्तेमाल कर रहा हो जिससे जायदाद की कदर कीमत या अफादियत में कमी हो रही हो। किराएदार का अमल इस इलाका में रिहाइश पजीर दीगर अफराद के लिए परेशानी या तकलीफ़ का बायस हो। नंबर सेवन, मालिक को ज़ेर किराया जायदाद अपनी या अपने बच्चों की ज़ाती रिहाइश या कारोबार के लिए नेक नीयती के साथ दरकार हो, लेकिन शर्त यह है कि उस इलाके में उसके पास रिहायशी या कारोबारी मकासद के लिए कोई और मुनासिब जायदाद ना हो जो उसकी या उसके बच्चों की ज़रूरत पूरी कर सकती हो, और मालिक को ज़ेर किराया जायदाद दोबारा तामीर करने के लिए दरकार हो। इस मकसद के लिए उसने मुतल्लिका महकमा से नक्शा मंजूर करवा लिया हो। मालिक की वफ़ात और सरकारी मुलाजिम की रिटायरमेंट की सूरत में किराएदार की बेदखली। मालिक की वफ़ात की सूरत में और सरकारी मुलाजिम की रिटायरमेंट या उससे छः माह कबल मालिक जायदाद खुद, उसकी बेवा या नाबालिग बच्चे जायदाद खाली करवाने के लिए दरख्वास्त दायर कर सकते हैं, जिसके लिए किराएदार को दो माह का नोटिस देना लाजमी है। अलबत्ता जायदाद खाली करवाने के लिए नोटिस मालिक जायदाद की वफ़ात या रिटायरमेंट के छः माह बाद मुयस्सर नहीं होगा।
अगर नोटिस में दर्ज शुदा मियाद के बाद भी किराएदार जायदाद खाली नहीं करता तो ऐसी सूरत में रेंट कंट्रोलर सरसरी समात के बाद हुक्म बेदखली सादर कर सकता है। अगर बेवा ने शोहर की वफ़ात के बाद या किसी रिटायर्ड मुलाजिम ने रिटायरमेंट के बाद मकान किराए पर दिया हो तो ऐसी सूरत में किराएदार को मज़कूरा वजूहात की बिना पर जायदाद से बेदखल नहीं किया जा सकता। जायदाद की तब्दीली की सूरत में किराएदार को नोटिस। अगर जायदाद ज़ेर कब्ज़ा किराएदार किसी दूसरे शख्स को मुंतकिल हो जाए तो नए मालिक के लिए ज़रूरी है कि वो मुंतकिली जायदाद की बाबत इतला बज़रिया रजिस्ट्री डाक किराएदार को दे, ताकि किराएदार वक्त पर किराए की अदायगी नए मालिक को कर सके। किराए में इजाफा। कानून किराएदारी का मकसद तेज़ी से बढ़ते हुए किरायों को रोकना है, ताहम मालिक और किराएदार बाहमी रजामंदी से किराया बढ़ा सकते हैं। किराया बढ़ाने के लिए कानूनी रास्ता अख्तियार करना ज़रूरी है, जिसके लिए इन बातों को मद्देनज़र रखा जाएगा। अगर जायदाद से मुतल्लिक टैक्स मसलन प्रॉपर्टी टैक्स में इजाफा हो जाए, अगर मालिक ने किराएदार के ज़ेर कब्ज़ा जायदाद में मज़ीद तामीर करके उसमें इजाफा कर दिया हो और दीगर सहूलियात फ़राहम की हों, तो ऐसी सूरत में या तो बाहमी रजामंदी से या बज़रिया अदालत किराए में इजाफा मुमकिन है। अलबत्ता सूबा पंजाब में कारोबारी नौइयत की जायदाद का किराया हर तीन साल बाद पच्चीस फ़ीसद के हिसाब से अज़ खुद बढ़ाया जा सकता है। ज़रूरी मरम्मत। किराए पर दी हुई जायदाद की ज़रूरी मरम्मत मालिक जायदाद की कानूनी ज़िम्मेदारी है। वह अपने इस कानूनी फ़र्ज़ की अदायगी में नाकाम रहे तो किराएदार रेंट कंट्रोलर की अदालत में इस मकसद के लिए खुद दरख्वास्त दे सकता है। ऐसी सूरत में अगर हुक्म अदालत के बाद भी मालिक ज़रूरी मरम्मत करवाने में नाकाम रहे तो फिर किराएदार अदालत की इजाज़त से खुद मरम्मत करवा कर खर्च शुदा रकम माहाना किराए में से काट सकता है। ज़रूरी आसाइशों से महरूमी। कानून के तहत मालिक जायदाद को ऐसा कोई हक हासिल नहीं कि वह अपने किराएदार के ज़ेर इस्तेमाल लाजमी सहूलियात मसलन बिजली, पानी या सुई गैस वगैरह के इस्तेमाल में रुकावट पैदा करे। अगर कोई मालिक अपने किराएदार को नाजायज़ तंग करने के लिए ऐसा कोई हरबा इस्तेमाल करे तो किराएदार कानून के तहत इन आसाइशों की बहाली के लिए रेंट कंट्रोलर की अदालत में दरख्वास्त देकर उनकी बहाली का हुक्म सादर करवा सकता है। किराया रसीद की अहमियत और ज़रूरत। अक्सर देखने में आता है कि ज़ुबानी किराएदारी और बगैर रसीद लिए किराया अदा करने से किराएदार बेशुमार मुश्किलात में मुब्तला हो जाता है। चूँकि इसके पास रसीद नहीं होती, इसलिए अक्सर किराया ना देने की वजह से बेदखली की कार्रवाई का सामना करना पड़ता है। ऐसी सूरत हाल से बचने के लिए किराएदार के लिए ज़रूरी है कि वो रसीद का मुतालबा करे। अगर मालिक रसीद देने से इनकार कर दे तो किराएदार को चाहिए कि वो या तो किराया मनी ऑर्डर कर दे या रेंट कंट्रोलर की अदालत में जमा करवा दे।
तहरीरी किराएदारी की अहमियत। ये बात मालिक जायदाद और किराएदार दोनों के लिए फ़ायदेमंद है कि वो किराएदारी का तहरीरी मुआहिदा करें, ताकि किसी भी तनाज़ा की सूरत में मुआहिदा की शराइत पर बज़रिया रेंट कंट्रोलर अमल करवाया जा सके। ज़बरदस्ती बेदखली गैर कानूनी। अगर मालिक ने ज़ाती या बच्चों की ज़रूरत के लिए या दोबारा तामीर के लिए जायदाद का कब्ज़ा हासिल किया हो और कब्ज़ा हासिल करने के बाद उसे ज़ाती इस्तेमाल में ना लाया हो या जायदाद की दोबारा तामीर ना की हो या फिर दो माह के अंदर किसी दीगर शख्स को किराए पर ना दिया हो, तो साबका किराएदार अदालत रेंट कंट्रोलर को दरख्वास्त देकर दोबारा कब्ज़ा हासिल कर सकता है। लेकिन अगर मालिक ने कानूनी कार्रवाई के बगैर किराएदार को जबरन बेदखल कर दिया हो तो स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट के सेक्शन नाइन के तहत वो कब्ज़ा दोबारा हासिल कर सकता है। ज़रूरी है कि बेदखल होने के छः माह के अंदर ही दरख्वास्त दी जाए। सरकारी वाजिबात की वसूली और किराएदार की ज़िम्मेदारी। सरकारी वाजिबात और बकायाजात मसलन प्रॉपर्टी टैक्स की अदायगी मालिक की ज़िम्मेदारी है। अलबत्ता कंटोनमेंट एक्ट के तहत ये वाजिबात किराएदार से वसूल किए जा सकते हैं। जायदाद की हैसियत तब्दील करना। कोई शख्स भी रेंट कंट्रोलर की तहरीरी इजाज़त के बगैर रिहायशी जायदाद को तजारती जायदाद में तब्दील नहीं कर सकता। तो ये था आज का हमारा टॉपिक। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।